Hello and अस्सलाम वालेकुम to everyone, welcome back to Paradise Academy. So प्यारे दोस्तों, मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आपको TCS PATTERN पे previous year papers as it is solve कर, कराऊंगा, सो दैट आपको आपके लिए एक मॉक टेस्ट की तरह काम करे और एक्चुअल एग्जाम में आप अच्छा ये मतलब अटेम्प्ट कर पाओ, अच्छा परफॉर्म कर पाओ। ओके, तो how to solve and exam oriented approach मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। और जो TCS के नाम पे आपको डराया जाता है बाकी कोचिंग सेंटर्स से, यूट्यूब चैनल से, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से, ठीक है, तो वो डर खत्म करने की मैं कोशिश करूंगा, क्योंकि मैंने आपको प्रॉमिस किया था अपने पेड क्लासेस स्टार्ट करने से पहले कि अगर आप मुझसे पढ़ते हो, कोई भी एजेंसी एग्जाम कराए, कोई कैसी कोई भी लेवल पेपर का क्यों ना हो, आप अच्छा परफॉर्म जरूर करोगे। सो मैं लेके आया हूँ ladakh एसएससी एग्जाम का पेपर, ठीक है, जहां पे आपको पता है कि प्योरली एसएससी PATTERN रहता है, 25 25 क्वेश्चंस रहते हैं हर एक सेक्शन से, from mathematics, English, reasoning and GK. Okay, तो पेपर एनालिसिस भी करोगे और एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच किस तरीके से कैलकुलेटिव क्वेश्चंस को टैकल करना है वो मैं बताऊंगा। अच्छा, मुझसे पढ़ने के लिए आप क्या कर सकते हो, पैराडाइज अकेडमी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। अभी भी सफिशिएंट टाइम है आपको प्रिपेयर करने के लिए और आप Mathematics एंड रीजनिंग में अच्छा स्कोर कर सकते हो। बात करेंगे फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट एग्जाम की, तो उसका मुझे कोई पता नहीं, लेकिन VLW का एग्जाम 100% कंफर्म है, नवंबर में होना है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 1 कहता है एट तीन बजकर चालीस minute the hour end and the minute end of a clock form an angle of. Okay, तो एक घड़ी है हमारे पास, ठीक है, अब ये घड़ी मैंने बनाई ऐसी तैसी करके, ठीक है, ये हो गया इसका सेंटर। कहता है कि यहाँ पे सपोज तीन बज का तीन तीन नंबर है, तीन बजे, ठीक है, तो ये आवर हैंड है और ये हो गया हमारा सपोज मिनट एंड, ठीक है, आठ बजे। ओके, तो ये एंगल हमें बताना है कि ये एंगल कितना होगा, ये एंगल कितना होगा। अब हमें पता है कि ये अगर तीन है यहाँ पे तो ये है चार, ये है पांच और ये है हमारे पास छह और ये है हमारे पास सात, ठीक है, और ये हमारे पास होता है नौ बजे। ओके, बस जस्ट विजुअलाइजेशन, कोई फार्मूला की जरूरत भी नहीं है। अगर आप इस तरीके से इसको गंदी नजर से देखोगे तो ये आपको पता है कि कंप्लीट एंगल 180 डिग्री का होता है, ऊपर से 180, नीचे से 180, टोटल 160। ओके, सो आप अगर यहाँ पे उतारोगे और ज्वाइन करोगे इस 6 के साथ तो ये 90 डिग्री एंगल बनेगा, बनेगा कि नहीं बनेगा? ओके, अब ये रिमेनिंग पार्ट जो है ये 90 डिग्री है और इसमें 2/3 पार्ट आपको लेना है, 2/3 यानी कि इतना, तो वो कितना होगा बेटा, ये होगा 60 डिग्री, कितना 60 degree. So therefore answer will be what, 90 degree plus 60 degree plus 60 degree यानी कि 150 डिग्री। अब आप बोलोगे सर ये तो ऑप्शन में नहीं है, तो यही है खासियत TCS की, हर बार हर बार कोई भी एग्जाम उठाओ एक से दो क्वेश्चन गलत देता है, किसी किसी शिफ्ट में नहीं देता है, लेकिन देता है जरूर। हर साल एग्जाम में गलत क्वेश्चन डालते हैं ताकि बच्चे उन क्वेश्चंस पे टाइम वेस्ट करें और कंपटीशन का लेवल कम हो। ओके, और दो दो सौ रुपये भी इनको पकड़ने होते हैं। तो चलिए जी, ये इसका आंसर है। ओके, नेक्स्ट, मैंने आपको परसेंटेज लेक्चर में ऐसी question successive increase and successive decrease पे पढ़ाए हुए थे, ठीक है। पॉपुलेशन बेस्ड क्वेश्चन आया है, कहता है कि दो साल पहले तीन लाख चालीस हजार पॉपुलेशन थी, ओके, और फिर ये इंक्रीज होते पहले साल छह परसेंट और दूसरे साल पांच परसेंट। हमें बोलने हैं प्रेजेंट पॉपुलेशन, यानी कि इन दो सालों के बाद हमें पॉपुलेशन बतानी है। ओके, चलिए स्टार्ट करते। पहले साल छह परसेंट बढ़ती है, यानी कि सौ से हो जाएगी एक सौ छह, ठीक है। तो इतना लिखने की जरूरत नहीं है, तो हम बोलेंगे अगर पॉपुलेशन पचास थी तो कितनी हुई होगी, तिरपन, ठीक है। और दूसरे साल पॉपुलेशन बढ़ती है पांच परसेंट, पांच परसेंट की fraction value one upon five, sorry one upon twenty, यानी कि अगर ट्वेंटी थी तो इनिशियल और फाइनल एक बढ़ गई, यानी कि ट्वेंटी वन। अब आप देखो इनिशियल पॉपुलेशन फाइव इंटू टू टेन और दो जीरो चिपका दो, और फाइनल पॉपुलेशन तिरपन का तिरपन, five carry, fifty three into two one zero six plus five one eleven, okay one hundred eleven. अब ये one thousand units initial population, but initial population was what, three lakh forty thousand, यानी कि थ्री हंड्रेड फोर्टी से मल्टीप्लाई किया है तभी जाके ये तीन लाख चालीस हजार तो बनेगा। बात आ रही है समझ? ओके, तो आंसर यानी कि फाइनल पॉपुलेशन ग्यारह सौ तेरह यूनिट है, ठीक है, यानी कि इसको भी हमें क्या थ्री हंड्रेड फोर्टी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब देखो यहाँ पे कलाकारी क्या करनी होती है, पूरा मल्टीप्लिकेशन करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ये जीरो तो एज इट्स आ जाएगा। अब फोर थ्री जार क्या है होता है, ट्वेल्व होता है, यानी कि ऑप्शन के एंड में टू जीरो आंसर होना चाहिए। सो ऑप्शन सी के एंड में टू जीरो ऑप्शन है, टू जीरो मतलब दो डिजिट्स है। अब अगर टू जीरो कहीं और पर भी होता तब क्या करना था, तब तो पूरा ही सॉल्व करते, ठीक है। So therefore answer is what, three seven eight four two zero, ये आंसर है। ओके, चलिए नेक्स्ट सवाल बनाओ। अब ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, लेकिन किस तरीके से हम इसको आसान बना सकते हैं मैं आपको बताऊंगा, बस जस्ट कलाकारी हो, करनी होती है। Ajay bought two articles for rupees seven fifty, he sold one at a loss of eighteen percent and another at a profit of eighteen percent. If the selling price of both the articles is equal, then find the difference between their cost prices. Okay, total CP जो हमारे पास गिवन है, टोटल सीपी कॉस्ट प्राइस दोनों आर्टिकल्स का मिलाकर वो कितना है, साढ़े सात सौ रुपये। बस इसको जहन में रखो और कुछ नहीं, यूनिटरी मेथड से बनाएंगे। ओके, अगर पहले आर्टिकल का सीपी 100 है, ठीक है, और उसको 18% प्रॉफिट, प्रॉफिट या लॉस, सॉरी 18% लॉस पे बेचा है, तो यानी कि वो 100 को का बेचा होगा 82 पे, ठीक है, यानी कि 2 से कैंसिल आउट करेंगे, सो 50 का बेचा होगा 41 पे, ठीक है। दूसरा आर्टिकल 18% प्रॉफिट पे 100 पे लाया तो 118 पे बेचेगा, यानी कि 50 पे लाएगा और 59 पे बेच देगा। अब ये है हमारे पास सीपी और ये है हमारे पास एसपी, है ना, रेशो से हम कर रहे हैं ना बेटा, ओके। तो लेकिन हमें बोल रहा है सवाल कि एसपी सेलिंग प्राइस सेम है, लेकिन यहाँ पे तो यूनिट्स में डिफरेंट आया, तो क्या करेंगे हम, काम करेंगे ऊपर करेंगे 59 से मल्टीप्लाई और नीचे करेंगे 41 से मल्टीप्लाई। एज इट्स मैंने ऐसे ही पढ़ाया हुआ है आपको, ठीक है। तो बस हमें डिफरेंस निकालना है कॉस्ट प्राइस में, तो सेलिंग प्राइस के साथ मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ कॉस्ट प्राइस पे फोकस करेंगे। सो कॉस्ट प्राइस 50 इंटू 59, अब आपको भयंकर कैलकुलेशन दिख रही होगी, तो आप एक काम करो 50 इंटू 60 करो और एक बार फिर 50 वापस उतारो, क्योंकि एक बार 50 कम है ना, हम इसको 60 मान रहे हैं, ठीक है। तो 50 इंटू 60 3000 होता है, तो एक बार 50 कम करेंगे तो आप बोलोगे सर 2950, ठीक है। ये क्या हो गया, cost price of first article in units. So cost price of second article in units कितना आएगा, 50 इंटू 41। सो 50 इंटू 40 करो कितना होता है 2000, और एक बार 50 जोड़ो क्योंकि 41 टाइम्स है, तो वो हो गया 2050, 2050, ओके। तो टोटल सीपी, टोटल सीपी जो हम यूनिट्स में निकालेंगे टोटल, वो कितना है बेटा, आप बोलोगे सर 5000 यूनिट्स। 5000 यूनिट्स नहीं है बल्कि क्वेश्चन में 750 रुपए, तो हम बोलेंगे 750 के इक्वल ये है, ठीक है। और हमें निकालना है क्या, डिफरेंस, डिफरेंस कितना है इन दो का, 2950 से गए 2050, तो डिफरेंस है 900 यूनिट्स का, तो ये हमें फाइंड आउट करना है, ठीक। इतना डीपली मैं आपको समझा रहा हूं, लेकिन करने की ज्यादा जरूरत सच होती नहीं है। अब आपको क्या करना है कि 750 रुपए की वैल्यू गिवन है कितनी, 5000, और 900 की हमें निकालनी है, ओके। 2 0 1 0 कितना होगी, 3 और 3 0 कट गई, तो 15 पचे यानी कि यहाँ पे 15 आएगा। सो 15 इंटू 9 135, और 135 क्या है, आंसर है। बताओ कोई शक, ये इसका आंसर है। अब ये बच्चा है जिसने मुझे ये पेपर दिया, इसने ये गलत की है क्वेश्चन, ठीक है, तो इस पे नहीं जाना, इसने गलत रॉन्ग टिक किया हुआ है। चलिए, in what time will sum of money become 6 times itself at 16% per annum simple interest? As it is मैंने ये क्वेश्चंस पढ़ाए हैं, जाओ सिंपल इंटरेस्ट में पीडीएफ उठाओ, देखो पढ़ाए है कि नहीं पढ़ाए हैं, ठीक है। नहीं पढ़ाए होंगे आ जाना व्हाट्सएप पे, जो मर्जी हो मुझे बोल देना, ओके। तो चलिए जी।
कहता है सिक्स टाइम्स ये होता है कोई अमाउंट, कोई सम। अगर हम सम मान लेंगे सौ, तो सिक्स टाइम्स कब होगा? जब वो छह सौ बनेगा। जब वो सौ से छह सौ हुआ तो आपको इतनी अकल होनी चाहिए कि जो इंटरेस्ट इस पे मिला है, इंटरेस्ट मिला है वो कितना मिला है, पांच सौ रुपए का। पांच सौ रुपये इंटरेस्ट मिला है और रेट क्या है भाई मेरे, उससे डिवाइड करेंगे सिक्सटीन परसेंट, तभी तो हमें टाइम निकल के आ जाएगा, तभी तो हमें टाइम निकल के आ जाएगा। अब देखो इस पचास को देखो, पचास को सोलह तिया कितना होता है, forty eight, sixteen into three forty eight होता है, टू बचा और ये ट्वेंटी बन गया, सिक्सटीन वन हजार सिक्सटीन, अब फोर बचा और जीरो नीचे आएगा, सो फिर कुछ भी हो जाएगा, लेकिन थर्टी वन पॉइंट समथिंग हमें आंसर मिल रहा है, दैट इज ऑप्शन सी। पूरा सॉल्व नहीं करना होता है, आई बात समझ, this is called presence of mind. Okay चलिए जी, find the mean proportion of three and twenty seven. Mean proportion मैंने आपको बताया कि आ, आ, ये आपकी टर्म है, सपोज फॉर एग्जांपल अगर आपके पास कोई टर्म है a by x is to b by sorry x by x by b, तो क्या होता है हमारे पास, ये x इंटू एक्स तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा ना, ये रेशो में इस तरीके से है, ये प्रपोर्शन में होते हैं, तो इस तरीके से इज इक्वल टू तो क्या हो जाएगा a into b, a into b, बस वही कंसेप्ट है, ज्यादा मत सोचो, ये नहीं लिखना होता है। तो क्या करोगे आप, लिखोगे x square is mean proportion, ठीक है, तो किसके इक्वल होगा three into twenty seven, x mean proportion है, ठीक है, तो x is equal to three into twenty seven कितना होता है eighty one, so x is equal to nine. अब ये नहीं बताना कि नाइन कैसे आ गया, ये स्क्वायर होता है, एटी वन नाइन का स्क्वायर होता है। चलिए जी, If 15 kg of sugar cost rupees 600, what is the cost of 25 kg of sugar? अब बोलता है कि 15 kg शुगर है, 15 kg शुगर है, उसकी कॉस्ट प्राइस ही कितनी, 600 रुपए, राइट। तो मैं बता सकता हूं कि 5 kg का कितना होगा, तीन तीन से डिवाइड करो बोथ साइड से, तो आप बोलोगे सर 200 रुपये, ठीक है। अब पांच पांच से मल्टीप्लाई दोनों साइड से करेंगे तो मैं बता सकता हूं कि 25 kg का प्राइस कितना होगा, यहां से भी पांच से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप बोलोगे सर वन थाउजेंड रुपीज, कितना, वन थाउजेंड रुपीज। तो यही इसका आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए जी नेक्स्ट कहता है a train running at the speed of 60 kilometre per hour crossed a pole in 9 seconds, what is the length of train? As it's मैंने क्वेश्चंस कराए हैं, नहीं कराए तो मुझे बोल देना, आपको वन शॉट लेक्चर भी मिल जाएगा यूट्यूब पर, जहां पे मैंने ट्रेन का कंसेप्ट कराया हुआ है और इससे कई गुना डिफिकल्ट क्वेश्चंस कराए हैं, ठीक है। तो ये सीएचएसएल का पेपर है, इसके बाद में सीजीएल का पेपर कराओगे जो ladakh में हुआ था, ओएमआर बेस्ड TCS ने कराया था। ओके, एक ट्रेन है इस स्पीड से चलती है, ठीक है, और नौ सेकंड में किसी पोल को पार करती है, यानी कि ट्रेन की लेंथ हमें निकालनी और मीटर्स में निकालनी, ठीक है, किस में निकालनी भाई, भाई मेरे मीटर्स में निकालनी। ये क्वेश्चन इसने ठीक किया हुआ है। तो चलिए जी।
कोई ट्रेन 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलता है, मीटर में कन्वर्ट करेंगे, चेंज करेंगे तो आप बोलोगे सर 15 अपॉन 18 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और 9 सेकंड तक ही चलती है, बस डिस्टेंस आ गई ट्रेन की। क्या नाइन, नौ से दो बार और दो से ये 30 बार, ठीक है। सो तीस पचे डेढ़ सौ मीटर, डेढ़ सौ metre is the correct answer, option D. Next, the average of 15 numbers is 212. If 2.4 is added to each number, then what will be the new average? मैंने ये स्टैटिस्टिक्स में भी पढ़ाया हुआ है और मैंने ये मैथ्स क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के एवरेज वाले में भी पढ़ा है कि अगर हम हर एक ऑब्जर्वेशन के साथ कोई कांस्टेंट वैल्यू ऐड करेंगे तो एवरेज पर क्या इफेक्ट पड़ता है कि एवरेज पर भी वही कांस्टेंट वैल्यू हमें ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। अगर हम हर एक ऑब्जर्वेशन के साथ x ऐड करेंगे, क्या x ऐड करेंगे, तो एवरेज के साथ भी क्या होता है, x ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। तो एवरेज पर ये इफेक्ट पड़ता है। बोलो पढ़ा है कि नहीं पढ़ाया है? किसी को लगता है कि कोई क्वेश्चन मैंने नहीं पढ़ा है, कमेंट सेक्शन में बता देना, ओके। तो क्या है 212, तो इस पर भी इफेक्ट पड़ेगा कितना, 2.4। सो इनिशियल एवरेज, इनिशियल एवरेज कितना है भाई मेरे, तो आप बोलोगे सर 212। सो फाइनल एवरेज, फाइनल एवरेज ये आपको एग्जाम में नहीं लिखना है, ये जस्ट मैं आपको बता रहा हूं कितना है, 212 प्लस करेगी 2.4, तो बारह दो हो गए चौदह, यानी कि 214.4, ठीक है। ये आंसर है ऑप्शन सी। आई बात समझ? हम्म, are you getting my point? चलिए जी next, if p cube plus 3p square plus 3p equal to 26, find the value of p square plus 2p. Algebra से ये क्वेश्चन आया हुआ है और अलजेब्रा का सिलेबस हमें बिल्कुल बेसिक है, इतना लेवल भी आपको क्वेश्चन नहीं मिलेगा एग्जाम में, ठीक है। लेकिन अगर मिलता भी तब भी कोई मसला नहीं, मैंने फार्मूला से भी पढ़ाया हुआ है और मैंने वैल्यू पुटिंग से भी कराया है। तो क्या करेंगे, फार्मूला तो आप खुद लगाओगे, लेकिन मैं बेस्ट अप्रोच बताऊंगा, hit and trial, hit and trial. If we put, अगर हम पुट करेंगे क्या, p बराबर दो, p की वैल्यू दो रखेंगे तो कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। देखो कैसे, p क्यूब यानी कि दो का क्यूब एट प्लस थ्री पी स्क्वायर यानी कि थ्री इंटू पी स्क्वायर यानी कि फोर, थ्री फोर जार ट्वेल्व, और यहाँ पे थ्री इंटू पी यानी कि थ्री इंटू टू सिक्स। अब देखो बारह तो आठ हो गई बीस, तो छह हो गई छब्बीस, कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, कंडीशन यहाँ पे सेटिस्फाई हो गई। सो देयरफॉर हमें क्या निकालना है, ये वाली वैल्यू निकालनी है। So therefore p square plus two p बराबर होगा, पुट जब हम टू करेंगे सो टू स्क्वायर प्लस टू इंटू टू, ठीक है। सो वो क्या हो जाएगा, फोर प्लस करेंगे फोर इज इक्वल टू एट। आंसर बताओ कौन सा टाइम लगना था इस क्वेश्चन में, ठीक है।
चलिए जी next, what is the remainder when 8127 is divided by 8। क्या मैंने ये क्वेश्चन नहीं पढ़ाया? बोलो, हैं नहीं पढ़ाया था कि 8 का डिविजिबिलिटी रूल, 8 का डिविजिबिलिटी रूल क्या है? Last three digits, last three digits divisible by होनी चाहिए, डिविजिबल होनी चाहिए 8 से। तो हमें जस्ट चेक करना है 127, 127 से 120 तो कटेगा लेकिन 7 तो नहीं कटेगा 8 से, ठीक है, ये तो कटेगा लेकिन 7 बचेगा, सो रिमाइंडर हमारे पास 7 ही बच जाएगा, ठीक है। खाली आपने क्या करना है, 120 को डिवाइड करना है, ना कि पूरे नंबर को। ओके, लास्ट 3 डिजिट्स। चलिए जी, एलिगेशन पर ये क्वेश्चन आया हुआ है, ये सवाल भी मैंने कराए हैं, बताओ कौन सा क्वेश्चन नहीं कराया है। In what proportion must wheat at rupees two zero two twenty point four zero, तो इतना मत लिखो, सीधा लिखो 20 40 इस तरीके से, क्योंकि हर किसी वैल्यू में डेसिमल के बाद दो वैल्यूज है, दो डिजिट्स है, ठीक है। विद वीट 2550, ताकि मिक्सचर हमें मिले, क्या मिले 2380, ठीक है। बस बड़े से छोटा, बड़ा माइनस छोटा मैंने बताया हुआ है और उसका रेशियो निकालना है। ओके, सो 2380 से निकालेंगे 2040, तो कितना रहेगा भाई मेरे, कितना रहेगा? तो आप बोलोगे सर 340 रहेगा। कितना? 340 रहेगा। और फिर यहाँ पे देखो, यहाँ पे 2550 से उतारो 2380, ठीक है, ठीक है, तो कितना रहेगा? आप बोलोगे सर 170 रहेगा, 170 रहेगा, ठीक है। 0 से 0 खत्म, 17 से एक बार, 17 से दो बार, 17 इंटू वन सेवनटीन, सेवनटीन टू इंटू टू कितना होता है 34। सो 1 ratio 2, 1 is to 2 is the correct answer, option D. बताओ कौन सा टाइम लगना था इन क्वेश्चंस में? हम्म, मुझे स्टूडेंट ने सेंड किया, बोल रहा है पता नहीं क्या है पेपर वो ये वगैरह, डरा रहे हैं बच्चे, बच्चों को टीचर्स यहाँ पे अपने वो दुकान खोल रहे हैं, चला रहे दुकान है अपनी। Which of the following number has 12 factors, कौन सा नंबर है जिसको 12 फैक्टर? अब मुझे ये जरूरत नहीं है कराने की, आपको पता होगा, ठीक है। चलिए जी, ये खुद कर लेना। प्रोबेबिलिटी पे क्वेश्चन है, हमारे सिलेबस में नहीं है, बट स्टिल मैंने फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का मैथ्स पढ़ाया हुआ, तो वहां पर भी आपको ये काम में आ जाएगा। और अगर आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आएगा VLW के पेपर में, तब भी आप कर लोगे, ठीक है। A bag contains 2 red, 3 green, 2 blue balls, ठीक है। कोई किसी बैग में 2 रेड, ठीक है, 3 ग्रीन और 2 ब्लू बॉल्स है, ओके। तो 2 बॉल्स को पिक किया जाता है, कितने बॉल्स को? 2 बॉल्स को पिक किया जाता है, तो randomly. What is the probability that none of balls drawn is blue, लेकिन उसकी प्रोबेबिलिटी बता कि उन 2 बॉल्स में से कोई भी ब्लू नहीं है, यानी कि वो 2 बॉल्स हम कह सकते हैं रेड या ग्रीन वाले में से होंगे, यानी कि 5 में से, इन 5 में से वो 2 बॉल्स आए होंगे, ठीक है। और टोटल कितना, ये हो गया फेवरेबल केस, ऊपर वाला फेवरेबल इवेंट्स, ठीक है, डिवाइड करते हैं total number of possible events, total possible events, total possible outcomes, sorry events नहीं कहना था, दो तीन पांच दो हो गए सात, seven C two. Okay guys, तो चलिए जी, तो इसकी मैंने टेक्निक भी आपको सिखाई हुई है और VLW बैच में भी प्रोबेबिलिटी के वीडियोस मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किए हुए हैं। तो क्या करना है, five into four divide by two है यहाँ पे, लेकिन वो तो कट जाएगा क्योंकि नीचे हमें लिखना है सेवन इंटू सिक्स। ठीक है भाई मेरे, तो देखो अब देखो भाई मेरे, पांच चुके बीस, सात छः बतालीस, दो दो से कैंसिल आउट करेंगे, so ten upon twenty one is the correct answer. कौन सा ऑप्शन? फर्स्ट। नेक्स्ट बनाओ ये वाला सवाल बनाओ। अब देखो इसकी ट्रिक्स भी मैंने आपको बताई, और अगर कोई ट्रिक भी आपको नहीं आती है, थोड़ा सा प्रेजेंस ऑफ माइंड है, विजुअलाइजेशन ठीक ठीक ठाक है आपका, तो आप इस क्वेश्चन को आंसर कर सकते हो। क्या कहना है, कहना हमें निकालना है कि सेकंड लार्जेस्ट कौन सी टर्म है, कौन सा ऑप्शन है। ठीक है, पहला वाला पकड़ते, ए ऑप्शन पकड़ते, इसको सिक्स नहीं रूट सिक्सटी मानते हैं, रूट सिक्सटी मानते हैं, माइनस इसको रूट थ्री नहीं रूट थर्टी मानते हैं। परफेक्ट स्क्वायर नजदीक में देखते हैं, नजदीक में, नजदीक में परफेक्ट स्क्वायर कौन सा है? आप बोलोगे सर सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर का परफेक्ट स्क्वायर कितना होता है? एट। ठीक है, और थर्टी के नजदीक भी परफेक्ट स्क्वायर कौन होता है? पच्चीस, पच्चीस का परफेक्ट स्क्वायर आप मुझे बताओ कौन सा है, आप बोलोगे पांच, तो लगभग लगभग ये हमें क्या देगा, थ्री वैल्यू देगा। कितना? थ्री। तो सिमिलरली बी को आप देखो और निकालो, बी हमारे पास बी ऑप्शन क्या है, नाइन, रूट नाइन, तो इसको हम रूट नाइन्टी मानेंगे। रूट नाइन्टी के नजदीक कोई परफेक्ट स्क्वायर अगर हम देखेंगे तो वो क्या होता है, रूट एटी वन होता है, और वो किसका है, नाइन का ही है, किसका है, नाइन का है। माइनस ट्वेंटी के नजदीक परफेक्ट स्क्वायर कौन है, फोर है, so nine minus four is equal to five. ठीक है, ये लगभग लगभग अप्रोक्सीमेशन से मैं कर रहा हूं, ठीक है, समझ रहे हो ना मेरी बात। ठीक है, तो ये रूट सेवन सेवन है, रूट सेवन यानी कि सिक्सटी फोर ही लेते, एट का परफेक्ट स्क्वायर, ठीक है, और ये लेते हैं फोर्टी यानी कि सिक्स का परफेक्ट स्क्वायर, यानी कि सी हमें लगभग लगभग ये एट माइनस सिक्स यानी कि टू मिलेगा, लगभग लगभग टू मिलेगा। और इसी तरीके से ऑप्शन डी अगर हम देखेंगे तो उसको चेक करेंगे, सो ये एक सौ बीस अगर मान लेंगे तो एक सौ इक्कीस इसके नजदीक है परफेक्ट स्क्वायर, वो किसका है, ग्यारह का है परफेक्ट स्क्वायर। और इसको पांच नहीं पचास बना लेंगे तो ये सेवन का परफेक्ट स्क्वायर है, किसका, सेवन का। तो लगभग लगभग क्या वैल्यू देगा हमें ये, तो आप बोलोगे ग्यारह से सात गए तो चार। अब देखो लार्जेस्ट तो ये है, लार्जेस्ट तो ये है पहले नंबर पे, तो सेकंड लार्जेस्ट कौन सा है, सेकंड लार्जेस्ट हमारे पास है option D, and option D is the correct answer. ये हो गया एक तरीका। दूसरा तरीका मैंने आपको बताया कि इस तरीके से आप डिफरेंस देखो, ठीक है, कितना है तीन, यहाँ पे कितना है डिफरेंस तीन, यहाँ पे कितना है डिफरेंस सात, और यहाँ पे कितना है डिफरेंस सात, ठीक है, सात सात तीन तीन, ये तो छोटी होंगी, ओके, और इन दो में से बड़ी, इन दो में से बड़ी कौन सी होगी, तो हम, हम बोलेंगे सर ये वाली होगी, ठीक है, कौन सी, ये वाली होगी और ये वाली छोटी होगी, ठीक है, राइट, क्योंकि यहाँ पे छोटी चीज घट रही है, यहाँ पे बड़ी चीज घट रही है, आई बात समझ? तो इस तरीके से भी मैंने ट्रिक्स आपको बताई थी। बोलो बोलो हाँ या ना। चलो ये वाला बनाओ। In the given figure A B parallel C D, find x plus y plus z। हाँ बनाओ, ये वाला बनाओ, मजे की बात है, बनाओ, ठीक है। अगर हम इसको गंदी नजर से देखेंगे इस तरीके से, ये एक पैरेलल लाइन बीच में डालेंगे, क्या डालेंगे, पैरेलल लाइन बीच में डालेंगे, ठीक है। तो ये एंगल वर्टिकली अपोजिट एंगल, तो ये एंगल कितना हो जाएगा z by two, और ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, ये भी हो जाएगा z by two, ठीक है, z by two ये वाला भी हो जाएगा। और मैंने आपको बताया कि अगर ये दो लाइन्स पैरेलल है तो ये जो दो एंगल है ना, ये वाला और ये वाला, इन दोनों का सम, इन दोनों का सम जो है वो 180 डिग्री होता है। कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो हम लिख सकते हैं angle y plus z by two, z by two plus z by two, यानी कि ये, ये एंगल और ये angle plus angle x plus angle x कितना होगा, ये 180 होंगे और ये दो 180 होंगे, 180 डिग्री ये होंगे, 180 डिग्री ये होंगे, ठीक है ना भाई मेरे। तो एंगल y एज इट्स लिखेंगे, z by two plus z by two, z by two plus z by two कितना हो जाएगा, आप बोलोगे सर वो हो जाएगा टू z by two, ठीक है, टू से टू कट जाएगा, यानी angle y plus angle z plus angle x, angle x कितना है भाई मेरे, वो कितना हो जाएगा फिर, कितना है 180 और 180 यानी कि 360 डिग्री, ऑप्शन सी। बताओ इससे आसान मैं आपको क्या ही बताऊं, हम्म बोलो भाई मेरे। Next, find the area of right angle triangle whose perimeter is 30 centimeter and length of perpendicular dropped on longest side is 6 centimeter. देखो अगर इंडिया में कोई भी टीचर आप उठाओ तो थोड़ा सा टाइम वो लग, लगा देगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में या समझाने में, लेकिन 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 मैंने आपको ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ाया हुआ है पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स, जो कि राइट एंगल ट्रायंगल के साथ डील करते हैं, ठीक है। तो पेरीमीटर कितना है 30 डिग्री, यानी कि ये सम, ये साइड का सम, ये वाले साइड का सम और ये वाले साइड का सम कितना होना चाहिए, पेरीमीटर जिसको हम कहते हैं पेरीमीटर होना चाहिए 30 सेंटीमीटर, यानी कि तीनों साइड्स का सम 30 सेंटीमीटर। अब ये इंटीजर में है पेरीमीटर, तो इसके साइड्स भी इंटीजर में होंगे। तो मैंने आपको पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स पढ़ाए हैं, ठीक है। तो एक ट्रिपलेट होता है 5, 12 और 13, ठीक है। तो इसका सम अगर आप देखोगे तो पांच बारह तेरह होगी पच्चीस, तो पांच होगी तीस, पैरामीटर तीस है तो कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, फिलहाल कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। अब हमें निकालना एरिया, क्या निकालना है भाई मेरे, एरिया किसके इक्वल होता है, one by two into base यानी कि बारह है वो, इंटू परपेंडिकुलर यानी कि हाइट वो कितनी है फाइव, तो वो कितना हो जाएगा बाय मेरे, दो से ये जाएगा छह बार, छह पचे तीस, थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। मतलब बस सोचते ही आप इस क्वेश्चन को कर सकते थे, लिखने विखने की जरूरत नहीं है, ऑप्शन बी, ठीक है। दूसरा मेथड ये है कि आपको यहां से ये डालनी है अल्टीट्यूड, ये यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनाता है और फिर खफखाना है, ये इक्वेट करके आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है, जो कि बेसिक तरीका मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, और भी थोड़ा सा मैं एक्स्ट्रा कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा एडवांस मैथ्स में, ठीक है। चलिए next, which of the following is not a leap year, कौन सा इसमें लीप ईयर नहीं है? तो लीप ईयर क्या होता है, लीप ईयर हम किसको कहते हैं, लीप ईयर उसको हम कहते हैं जो डिवाइड होगा चार से, यानी कि उसमें क्या होता है फेब के मंथ में, फेब फरवरी के मंथ में 29 डेज होती है, ओके। और हम किस तरीके से लीप ईयर पहचानते हैं, वो डिवाइड होता है, डिविजिबल होता है, डिविजिबल बाय फोर होता है, डिविजिबल बाय फोर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, जो 800 है उसको चार से अगर डिवाइड करेगी तो होएगा, ठीक है। 1200 है सेकंड ऑप्शन, चार से डिवाइड करेगी तो होएगा, ठीक है ना। तो इसी तरीके से डी ऑप्शन है, डी ऑप्शन में क्या है, 2000 है, चार क्या अगर 400 भी से भी हम डिवाइड करेंगे तो होता है, लेकिन हमारे पास ए ऑप्शन ऐसा है जहां पे 700 है और ये 4 से डिवाइड नहीं होता है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, यही आपका नॉट ए लीप ईयर होएगा, ठीक है। यही एक लीप ईयर नहीं है, वही आपसे पूछा था ऑप्शन ए। नेक्स्ट बनाओ ये वाला सवाल बना बेटा। A can do a work in 15 days and B in 20 days. If they work on together for 4 days, then the fraction of work that is left is. A किसी काम को करता है 15 दिन में और B उसी काम को अगर अकेला करेगा तो वो कर सकता है 20 दिन में, ठीक है। तो अगर हम एलसीएम लेंगे तो total work should be what, 60 होना चाहिए, है ना। तो A की एफिशिएंसी 4, B की एफिशिएंसी 3। चार दिन तक, चार दिन तक ये दोनों मिलकर काम करते हैं, यानी कि दोनों एक 4 यूनिट करेगा, दूसरा 3 यूनिट, यानी कि 7 यूनिट एक दिन में। तो 4 दिन में कितना कंप्लीट होएगा, 28 यूनिट, 28 यूनिट कंप्लीटेड, ठीक है।
कंप्लीटेड। लेफ्ट कितना रहा, लेफ्ट वर्क, लेफ्ट वर्क, ठीक है, टोटल था 60, 60 में से 28 तो गए, लेफ्ट रहा 32, कितने में से, 60 में से। तो यही हमसे पूछा था, 4 से कैंसल आउट ऊपर नीचे करो, चार अट्ठे बत्तीस और चार पंद्रह साठ, तो 18 upon 15 is the correct answer. बताओ क्या मुश्किल था पेपर। हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, क्या मैंने ये सवाल नहीं पढ़ाया था आपको कि जब हमें ये एरो डायग्राम होती है, इस पे मैं और भी क्वेश्चन लाऊँगा, ठीक है, इस पे मैं और भी क्वेश्चन लाऊँगा। यहाँ पे ये सर्कल इस तरीके से टच करता है, तो ये जो आपको ये एंगल बनता है, एंगल सी जो बनता है, एंगल सी किसके इक्वल होता है, एंगल सी किसके इक्वल होता है, आप बोलोगे सर 90 डिग्री प्लस ये जो यहाँ पे एंगल बनता है, ये एंगल पी डिवाइड बाई 2, ठीक है, एंगल पी डिवाइड बाई 2। और हमसे यही तो पूछा था angle B P A, B P A ये वाला एंगल हमसे पूछा है, ठीक है। तो चलिए निकालते हैं, ठीक है, एक मिनट, एक मिनट, आजान हो रही है। तो भाई मेरे, अब चाहे आप यहाँ पे विजुअलाइजेशन से करो या सीधा सॉल्व करो, ठीक है। तो एंगल सी कितना है हमारे पास, 135 डिग्री है, गिवन है ना A C B, A C B 135 degree, okay, is equal to ये 90 हम यहाँ ले लेंगे, 90 degree is equal to angle P by 2, यानी कि पी क्या है, एंगल बी पी ए, यही तो हमें निकालना था बाई 2, ओके। तो गाइस यहाँ पे कितना रहेगा, 45 डिग्री इंटू ये 2 हो जाएगा, is equal to angle B P A. So therefore angle B P A कितना आ जाएगा, एंगल बी पी ए कितना आ जाएगा, 90 डिग्री आ जाएगा। बता क्या मुश्किल था, ये आप यहीं पे सोच सकते थे। ये है 135, 90 तो आया है, और कितना आना बाकी है, 45, 45 2 से डिवाइड करने के बाद तो यहाँ पे होना चाहिए 90। तो बस देखते ही आप आंसर कर सकते थे tick 90 degree, that is option A, okay. चलिए नेक्स्ट ट्रिग्नोमेट्री में, हालाँकि मैंने मिनिमम एंड मैक्सिमम ये कंसेप्ट मैंने नहीं पढ़ाया है, लेकिन थोड़ा सा पढ़ाया है किस तरीके से उस थोड़े को यहाँ पे इंप्लीमेंट करके क्वेश्चन का आंसर आप दे सकते हो, तो वो मैं आपको बताऊँगा, ठीक है गाइस, ओके। चलिए जी, ये क्या है, 5 साइन स्क्वायर थीटा, तो हम लिखेंगे as it is 5 sine square theta, इसका मिनिमम वैल्यू निकालना है इस वाले एक्सप्रेशन का, okay, plus 7 cos square theta, तो मैं इसको लिख सकता हूँ 5 cos square theta plus 2 cos square theta, बताओ लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं। अब ये वाली जो टर्म है यहाँ पे मैं 5 कॉमन लेता हूं और लिखता हूं क्या, sine square theta plus cos square theta.
और यहाँ पे मैं लिखता हूँ two cos square theta, theta की वैल्यू अगर मैं 90 पुट करूंगा, ठीक है, तो यहाँ पे ये जीरो बन जाएगा, टू इंटू जीरो टू, ठीक है। तो यहाँ पे फाइव इंटू ये कितना मिलेगा आपको, sine square theta plus cos square theta one मिलेगा, है ना, प्लस जीरो, यानी कि आंसर आ जाएगा फाइव। फाइव इस क्वेश्चन का आंसर है। ये हो गया एक तरीका। दूसरा तरीका, आप मिनिमम वैल्यू पुट करो, क्योंकि आपको मिनिमम वैल्यू निकालना है। आप अगर नेगेटिव में कोई वैल्यू पुट करोगे, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर हो रहा है, तो वो पॉजिटिव वैल्यू देगा, वो मैक्सिमम वैल्यू आपको देगा, ठीक है, वो क्या देगा आपको, मैक्सिमम वैल्यू देगा। तो आपको ये जीरो ही बनाना पड़ेगा, ठीक है। या तो आप 90 डिग्री रखो एंगल की वैल्यू, या आप क्या रखो, जीरो डिग्री थीटा की वैल्यू रखो, तो आपको आंसर निकल के आ जाएगा। आई बात समझ? आपको मिनिमम निकालना है, आपको मिनिमम निकालना है, तो दैट मीन्स आपको थीटा की वैल्यू 90 डिग्री ही पुट करनी पड़ेगी। आई बात समझ? तो चलिए जी नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन। एक मिनट, कॉल आ रही है। चलो ये वाला सवाल बनाओ, बनाओ ये वाला क्वेश्चन। कहता है ए बी और सी ये तीन बंदे हैं, ठीक है। ए किसी काम को करता है 16 दिन में, बी उसी काम को अगर करेगा तो 32 दिन में करता है, और सी अगर उसी काम को करता है 48 डेज उसको लगेंगे। तो तीनों का एलसीएम ले लो, कितना आ जाएगा 96। अब मैं एलसीएम किस तरीके से फास्ट निकाल रहा हूं दिमाग में ही, आपने मुझसे पढ़ा होगा तो आप भी लायक होंगे निकालने के लिए। क्या है एलसीएम, या तो 48 होगा या इसका कोई मल्टीपल। 48 से तो 32 से तो 48 डिवाइड नहीं होता है, तो 48 इंटू टू नाइन्टी सिक्स होता है, तो इससे भी डिवाइड होगा, इससे भी। तो इस तरीके से एलसीएम फास्ट निकाला जाता है। आई बात समझ? तो ए की एफिशिएंसी 96 अपॉन 16 यानी कि 6 यूनिट्स, बी की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी 3 यूनिट्स, एंड सी की एफिशिएंसी आ जाएगी 2 यूनिट्स। अब कहता है ये काम करते हैं स्टार्टिंग में, ये स्टार्ट करते एक साथ काम, लेकिन बी और सी भाग जाते हैं, एक भाग जाता है 8 दिन पहले और दूसरा भाग जाता है 6 दिन पहले, कंप्लीशन ऑफ द वर्क। तो टोटल टाइम कितना लगता है काम को फिनिश करने में, ठीक है। अब बी क्या जाता है 8 दिन पहले भाग जाता है और सी भाग जाता है 6 दिन पहले, ओके। तो चलिए जी टोटल वर्क हम कुछ इस तरीके से निकालते हैं। Total work is equal to 96 है, बी 8 दिन पहले निकाला ना, तो यानी कि तीन आठे चौबीस यूनिट ये काम करेगा काम, ठीक है। सी 6 दिन पहले भाग जाता है, यानी कि दो छः बारह यूनिट्स कम ये काम करेगा। सो टोटल वर्क इन तीनों को हम ऐड करेंगे, ओके, इन तीनों को हम ऐड करेंगे।
तो गाइज अब आप देख सकते हो 96 प्लस 24 120, 120 प्लस 12 132। इसके दो तरीके बेसिकली है सॉल्व करने के। सो टाइम कितना लग जाएगा, time required is equal to 132 अब आ जाएगा हमारे पास टोटल वर्क, क्योंकि ये भाग जाते हैं ना, ठीक है ना। और टोटल एफिशिएंसी एक दिन का काम क्या है, 6 3 9, 9 2 11, यानी कि टोटल टाइम कितना लगेगा 12 days. 12 days is the correct answer. दूसरा हो गया, आप पीछे से काउंट करके देखो कि किसने कितना कम काम किया। ओके, वैसे भी आप कर सकते हो, मैंने दो दो तरीकों से आपको ये पढ़ाया हुआ है ऑलरेडी। चलिए जी, इसका प्रोडक्ट बताइए किसके बराबर है। अब कुछ लोग होंगे यहाँ पे, ठीक है, कलाकार लोग, जो सीधा सीधा मल्टीप्लिकेशन करेंगे और 5 मिनट अपने वेस्ट कर जाएंगे। लेकिन मैंने आपको क्या बताया है, concept of digital sum, digital sum का कंसेप्ट मैंने आपको बताया है, बताया कि नहीं बताया? हाँ जी बताया है, ठीक है। तो पहले अगर यूनिट डिजिट देखेंगे तो सात सात उनचास, तो कोई भी नंबर आएगा जिसका यूनिट डिजिट पे 9 है, लेकिन यहाँ पे तो 9 हर एक में, तो क्या करेंगे, डिजिटल सम का कंसेप्ट लगाएंगे, ठीक है। तो डिजिटल सम अगर हम निकालेंगे, नौ नौ तो एक दस, दस तो तीन तेरह, तेरह तो सात हो गए बीस, और बीस का डिजिटल सम यानी कि दो प्लस जीरो यानी कि दो, ठीक है। तो इसका डिजिटल सम कितना आ गया, बोलोगे सर 2, और इंटू इसका डिजिटल सम कितना आ जाएगा, 2 ही आ जाएगा। तो टोटल डिजिटल सम कितना आ जाएगा, 2 इंटू टू फोर, ठीक है। तो डिजिटल सम यहाँ पे चेक करो, ऑप्शन फर्स्ट अगर हम देखेंगे, 9 तो 6 हो गए 15, 15 एक 16, 16 5 हो गए 21, 21 तो 9 हो गए कितने 30, 30 तो 1 हो गया 31, तो 31 का मतलब 3 प्लस 1, 3 प्लस 1 इज इक्वल टू 4, तो यही इसका आंसर है। बताओ सेकंड्स में काम होता है, है ना। चलिए जी नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये टेबल हमें देखना है और हमें क्या करना है, what is the average of number of girls who participated in cricket, football and volleyball. Girls हमें देखनी है, उनका एवरेज निकालना है जो पार्टिसिपेट करते हैं किसमें, क्रिकेट में, फुटबॉल में और वॉलीबॉल में, right, getting my point? Okay जी। तो टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं, 1800। अब क्रिकेट की बात करेंगे, सबसे पहले क्रिकेट निकालना है, तो 20% टोटल है 20%, तो 20% ऑफ 1800, देखो 10% 180 होता है, तो 20% कितना होता है, तो आप बोलोगे 360 होएगा, ठीक है। और उसमें ये तो टोटल है 360, क्योंकि 20% ऑफ 1800 इज 360, लेकिन गर्ल्स कितने हैं, 9 में से 5 यूनिट, क्योंकि 4 यूनिट बॉयज, 5 यूनिट गर्ल्स, टोटल 9 यूनिट्स, 9 में से 5 यूनिट्स क्या है गर्ल्स, यानी कि 5/9, तो कितना आ जाएगा, नौ के नौ, नौ चुके छत्तीस, ये आ जाएगा 200। गर्ल्स है 200 यहाँ पे क्रिकेट में। और फुटबॉल में हम देखेंगे, अब हम फुटबॉल में देखेंगे 18%, 18% यानी कि 18 अपॉन 100 ऑफ 1800, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी तो वो कितना रहेगा, 18 इंटू 14 बच जाएगा वहां पे। और उसमें गर्ल्स कितने, 2 यूनिट, टोटल कितने 3, ठीक है, यानी कि 2/3।
ओके, तो तीन छः अठारह, ठीक है, छः दूनी बारह, बारह इंटू चौदह कितना होता है? हम्म, कहीं पे गलत मत किया मैंने, दो तीन अठारह अपॉन हंड्रेड इंटू एटीन हंड्रेड, हाँ यहाँ पे एटीन है, सॉरी यहाँ पे एटीन है, ठीक है। तो आप देखो twelve into eighteen, twelve into eighteen, छः दूनी बारह, बारह इंटू अठारह, देखो बारह इंटू दस एक सौ बीस, बारह इंटू बीस कितना होता है एक सौ चालीस, लेकिन ये अठारह है, यानी कि दो बार हमें बारह वापस सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। दो सौ चालीस से चौबीस हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना रहेगा वहां पे, हम्म, दो सौ चालीस से अगर हम चौबीस सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, तो कितना रहेगा भाई मेरे, तेईस से दो हो इक्कीस, यानी कि दो सौ सोलह। इस तरीके से फास्ट मल्टीप्लिकेशन किया जाता है, हैं? और फिर वॉलीबॉल में फोर्टीन परसेंट, इस तरीके से देखो फोर्टीन परसेंट ऑफ एटीन हंड्रेड, और उसमें से गर्ल्स कितने हैं तीन, टोटल कितने सात। इस तरीके से मैं करता हूं बेसिकली। अब ये दो जीरो तो ये दो जीरो कटने हैं ना, तो इसलिए करने की जरूरत नहीं होती। सात के सात, सात दूनी चौदह, ठीक है, तो कितना होता है दो अठारह हो गए छत्तीस, छत्तीस जरबी तीन कितने हो गए एक सौ आठ। तो एवरेज अब हमें फाइंड आउट करना है, एवरेज दो सौ, दो सौ हो गए चार सौ, एक हो गया पाँच सौ, पाँच सौ और सोलह तो आठ हो गए चौबीस, यानी कि पाँच सौ चौबीस, पाँच सौ चौबीस बटे तीन, ठीक है, तो कितना आ जाएगा तीन सत्रह इक्यावन, ठीक है, एक यहाँ पे तीन चुके बारह पॉइंट तीन छः अठारह, वन सेवेंटी फोर पॉइंट सिक्स। इसके नजदीक वाला ऑप्शन कौन है, ऑप्शन बी, ऑप्शन सेकंड, ये आपका आंसर हो जाएगा। आई बात समझ? नेक्स्ट बनाओ ये वाला सवाल, कहता है a sphere of maximum possible volume is cut from a solid cube, what is the ratio of the volume of sphere to that of the cube. Okay, कहता है कोई क्यूब है, क्यूब का वॉल्यूम देखो भाई मेरे क्यूब में इस तरीके से स्क्वायर जैसा बना होगा, आप अगर क्यूब में पूरा बना होगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। क्यूब है, क्यूब के हर एक साइड बराबर होता है, ये ए है तो ये ए है, ये है ए है तो ये ए है, और यहां से एक मैक्सिमम पॉसिबल स्फीयर काटा जाता है, यानी कि वो बाउंड्रीज को टच करेगा इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से वो टच करेगा, ठीक है। तो आप मुझे बताइए जो हमने स्फीयर निकाला इसका डायमीटर कितना है, आप बोलोगे सर ए, और इसकी रेडियस कितनी होगी, तो आप बोलोगे सर रेडियस यहाँ पे ए बाई टू होगी। किसकी, किसकी, स्फीयर की। स्फीयर ये देखो डायमीटर क्या है ए, और रेडियस कितनी होगी ए का आधा ए बाई टू। अच्छा volume of sphere, volume of sphere ये हो गया स्फीयर और ये हो गया क्यूब, ये हमें निकालना है, इनका रेशियो निकालना है। तो वॉल्यूम का, किसका, वॉल्यूम का, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होता है, आप बोलोगे sir four by three pi r cube, ठीक है। और क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है, साइड का क्यूब, यानी कि ए का क्यूब।
ठीक है, साइड का क्यूब होता है। रेडियस क्या है हमारे पास, A by two, A by two, यानी कि ए बाई टू का क्यूब लेंगे इस तरीके से। तो अब देखो four by three as it is, four by three क्या आ जाएगा, एज इट इज आ जाएगा, okay, into pi as it is आ जाएगा, इंटू यहाँ पे क्या है, ए क्यूब आ जाएगा और नीचे टू का क्यूब यानी कि eight is equal to, is equal to नहीं रेशियो है, ठीक है। ये हो गया वॉल्यूम ऑफ स्फीयर। और यहाँ पे अब आप देख सकते हो ए क्यूब है। तो अब देखो, अब देखो गंदी नजर से होता क्या है, इतना आपको लिखने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं थी। ए क्यूब से ए क्यूब खत्म, चार से ये दो बार, ठीक है, तो कितना रहा यहाँ पे, तो वन रह गया ये, so pi divided by two three jar six, ठीक है, तो ये सिक्स मल्टीपल मल्टीपल में यहां चला जाएगा, so ratio is what, pi is to six, pi is to six हमारा रेशियो आ जाएगा, ऑप्शन सी। बताओ कोई शक? नेक्स्ट सवाल, next question, a man has hired for fixed for fixed days for which he had to be paid rupees 3239. He was absent for some days and only rupees 2923 was paid. What was his maximum daily wages? कहता है एक आदमी किसी दूसरे एम्प्लॉय को रख लेता है, उसको वो फिक्स सैलरी देता है डे के हिसाब से, दिन के हिसाब से। फिक्स मतलब इंटीजर में सैलरी देता है, डेसिमल में नहीं देता है। तो कुछ दिन वो एब्सेंट रहा और उसको सैलरी इतनी मिली, ठीक है, उसको इतनी मिलती कुछ दिनों के लिए, लेकिन कुछ दिन वो एब्सेंट रहा, उसको इतनी मिली, ठीक है। तो बेसिकली हमें क्या फाइंड आउट करना है, एचसीएफ, डेली वेजेस निकालने हैं दिन के हिसाब से, तो हमें एचसीएफ फाइंड आउट करना है। क्या करना है, एचसीएफ। ओके, सो अगर ये सारे दिन काम करता तो इसको मिलते थ्री टू थ्री नाइन रुपीज, लेकिन ये कुछ दिन एब्सेंट रहता और इसको मिलते हैं टू नाइन टू थ्री रुपीज। तो एचसीएफ निकालने के लिए मैंने आपको क्या बताया, डिफरेंस मेथड। तो डिफरेंस देखो क्या है, नौ में से तीन गए तो छह, ठीक है, तीन में से दो गया तो एक, और तीन में से बत्तीस में से उनतीस, थर्टी टू में से ट्वेंटी नाइन गए तो कितना, तीन। तो एचसीएफ क्या होगा, एचसीएफ क्या होगा, या तो तीन सौ सोलह होगा या तो इसका कोई फैक्टर होगा। अब तीन सौ सोलह तो ऑप्शंस में नहीं है, तो इसका फैक्टर है, इसका फैक्टर क्या है भाई मेरे, इसका फैक्टर हमारे पास एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन बी, यानी कि थ्री हंड्रेड सिक्सटीन कैसे बनता है, जब हम सेवेंटी नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से, सो ये इसका आंसर हो जाएगा। बताओ, अब मैं इंपॉर्टेंट बात आपको करोगे, ये क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट हुआ है, तो अब एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा। अब आपको लगा होगा कि 25 क्वेश्चंस में से 25 हमने इजीली बना लिए, बिल्कुल आप बना सकते हो, 100% बना सकते हो अगर ऐसा पेपर आया, लेकिन इससे बड़ा पेपर भी आप लोग सॉल्व करोगे जो कि बहुत ही कैलकुलेटेड, जो सेंट्रल का सीजीएल का पेपर हुआ होता था उतने उससे भी ज्यादा कैलकुलेटेड पेपर में इजी वे में आपको कल सॉल्व कराओगे यहाँ पे, ठीक है।
तो आप वो भी कर सकते हो, कोई मसला नहीं है। लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब आपने अच्छे सोर्स से, अच्छे मेंटोर से पढ़ा होगा, अच्छे सोर्सेज से तैयारी करी होगी with proper practice and revision. Okay, so मुझसे पढ़ने के लिए मैथ्स का डर, अगर आपका सिलेक्शन मैथ्स की वजह से रुक रहा है या मैथ्स के दम पे आपको सिलेक्शन लेना है, दोनों केसेस में आप क्या कर सकते हो, मेरी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो और वहां पे और वहां पे रीजनिंग प्लस मैथ्स को बहुत अच्छा स्ट्रांग बना सकते हो केवल और केवल 499 रुपीज में। और जो बच्चे ऑलरेडी मुझसे पढ़े हुए हैं, कोर्सेज की वैलिडिटी ख़त्म हो चुकी है, वो मुझे मैसेज कर सकते हैं किस नंबर पे, 7889792727, Telegram या व्हाट्सएप कर सकते हैं। मैं उनको कूपन कोड दूंगा ताकि उनकी वैलिडिटी एक्सटेंड हो जाए। सो गाइस, ये था इंपॉर्टेंट वीडियो। मैक्सिमम प्लेटफॉर्म्स पे शेयर करना, जितना ज़्यादा आप शेयर करोगे उतना ही जल्दी मैं आपके लिए दूसरा वीडियो लेके आऊँगा मॉक टेस्ट के फॉर्म में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज और मेहनत करते रहिए।